हाय दोस्तों, गुड इवनिंग। आज क्या है कि खाद्य परिरक्षण जो संग्रह है उसकी विधियाँ कल बताया गया था, उसके आगे हमने विधियों का डिटेल किया है। तो चलते हैं topic की ओर, देखते हैं topic क्या है। तो पहला topic है प्रशीतन विधि। प्रशीतन विधि क्या है तो इसके बारे में हम जान लेते हैं। भोज्य पदार्थ ऐसे भी हैं जिनमें आर्द्रता बनाए रखना नितांत आवश्यक होता है। जैसे जैसे कि कुछ भोज्य पदार्थ ऐसे होते हैं कि जिसमें आर्द्रता रहना भी ज़रूरी होता है, जैसे कि दूध है, दही है, फल है, अंडा है, सब्जी है आदि। इन सभी को रखने के लिए, स्टोर करने के लिए, इनको संरक्षित रखने के लिए क्या होता है, आर्द्रता की रह, आर्द्रता रहना ज़रूरी है। जैसे कि इस नमी रहना ज़रूरी, इसलिए इन्हें ठंडे स्थानों या रेफ्रिजरेटर रेफ्रिजरेटर या बर्फ़ में रखा जाता है। तो रेफ्रिजरेटर जैसे जो फ्रिज में हम लोग रखते हैं तो किस क्यों रखते हैं, उसको ठंडा रहने के लिए। तो कुछ ऐसे भोज्य पदार्थ होते हैं जिससे क्या है, आर्द्रता या नमी की ज़रूरत होती है। आगे है कि प्रशीतन विधि का तापमान कितना होना चाहिए। जैसे कि फ्रिज ठंडा रहे तो उसका तापमान कितना प्रशीतन विधि के अंतर्गत है, तो प्रशीतन विधि में तापमान कैसे ठंडा कितने डिग्री सेल्सियस पर रख सकती हैं, तो ये प्रशीतन विधि के अंतर्गत तापमान बताया गया है। तो ताप तापमान कितना है तापक्रम, तो चार डिग्री सेल्सियस से आ, क्या है दस डिग्री सेल्सियस तक रहना चाहिए। कितना है, चार डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस के बीच में रहना चाहिए प्रशीतन विधि के अंतर्गत तापमान। तब क्या है कि जो भोज्य पदार्थ है हमारे खराब नहीं होंगे, उसमें फफूंदियाँ नहीं लगेंगी, बैक्टीरिया नहीं लगेंगे, और क्या होता है संरक्षित भी रहेगा, सुरक्षा भी रहेगा। आगे है दूसरा topic है, पॉइंट है हिमीकरण। हिमीकरण विधि क्या है, तो हिमीकरण विधि के अंतर्गत आते हैं तापमान। तो हिमीकरण का जो तापमान है वो कितना होना चाहिए, तो 20 डिग्री सेल्सियस से 0 डिग्री सेल्सियस तक। कितना है, 20 डिग्री सेल्सियस से 0 डिग्री सेल्सियस के बीच में होना चाहिए। इसमें क्या कहा कि, कि तक कम रखा जाता है, इन दोनों के बीच क्या है, बीच तक का ही रखा जाता है। इस तापक्रम पर सूक्ष्म जीवों की वृद्धि रुक जाती है। 20 डिग्री सेल्सियस से लेकर 0 डिग्री सेल्सियस के बीच में ही जब रहती है तो क्या होता है, इस इस बीच के तापमान में क्या होता है कि सूक्ष्म जीवों की वृद्धि रुक जाती है और हमारा जो भी भोज्य पदार्थ है खराब नहीं होता है। आगे है कि जो हमारा हिमीकरण विधि है, इन्हें क्या है, दो भागों में बांटा गया है। इन्हें मतलब इनके क्या है, तीन वर्ग है। कितने वर्ग हैं हिमीकरण विधि के, कितने वर्ग है, तीन वर्ग है। तीन तीन वर्गों में बांटा गया है। तो पहला क्या है, गहरी हिमीभूत विधि। क्या है पहला, गहरी हिमीभूत भूत विधि है। इसमें क्या है, भोज्य पदार्थों को 18 डिग्री सेल्सियस से 40 डिग्री सेल्सियस तापमान पर रखा जा सकता है। और जैसे कि इसमें क्या रख सकती हैं, कौन सा भोज्य पदार्थ, मछली है, दूध है, आइसक्रीम है, दही है, सूप है, इनका रखने का जो तापमान होता है 18 डिग्री सेल्सियस से 40 डिग्री सेल्सियस के बीच में रखा जाता है। तो ही गहरी हिमीभूत विधि के अंतर्गत क्या है, दो विधियां हैं, तीव्र गहरी हिमीकृत विधि, मंद गहरी हिमीकृत विधि। जैसे कि ज़्यादा एकदम ठंडे टेम्परेचर पे रखना और मीडियम टेम्परेचर पे रखना। जैसे मंद है तो क्या है, कम टेम्परेचर पे क्या है इसको रखना। भोज्य पदार्थों का एक गहरी मतलब तीव्र है तो ज़्यादा हाई टेम्परेचर पर रखना, इसे कम टेम्परेचर पे रखना। आगे चलते हैं, क्वेश्चन की ओर देखते हैं। चिल स्टोरेज, इस चिल स्टोरेज क्या है, तो भोज्य संरक्षण तापमान है। क्या है चिल स्टोरेज में क्या अंतर्गत बताया कि भोज्य संरक्षण को रखने के लिए इसका तापमान कितना होना चाहिए चिल स्टोरेज के अंतर्गत, बत्तीस फारेन डिग्री हाइट से बत्तीस डिग्री फारेनहाइट से पैंतालीस डिग्री फारेनहाइट तक रखा जाता है। इसमें फारेनहाइट बताया गया है, जो एफ से डी इंडिकेट किया गया है ये फारेनहाइट, तो बत्तीस फारेन डिग्री फारेनहाइट से पैंतालीस डिग्री फारेनहाइट तक रखा जाता है चिल स्टोरेज में। जैसे कि इसमें क्या रख सकते हैं, चीज़ व पनीर, चीज़ व पनीर का टेम्परेचर कितना होना चाहिए, तो पैंतालीस डिग्री फारेनहाइट। इसमें क्या होता है, सर्वाधिक सुरक्षित रहता है। और दूध, दही, अंडा को कितने डिग्री सेल्सियस के बीच रखा जाता है, तो पैंतीस डिग्री फारेनहाइट डिग्री से फारेनहाइट से और चालीस डिग्री फारेनहाइट तक रखा जाता है। और जो ताज़े फल एवं सब्जियां होती हैं उन्हें कैसे संरक्षित रखा जा सकता है, तो पैंतीस डिग्री फारेनहाइट पे रखा जाता है। आगे चलते हैं, अन्य उसका उसके अंतर्गत ये तीसरा विधि है। तो तीसरी विधि कौन सी है, कोल्ड स्टोरेज विधि। तो कोल्ड स्टोरेज विधि का तापमान कितना होना चाहिए, तो जीरो डिग्री सेल्सियस जीरो, जीरो से लेके तीस क्या है बत्तीस फारेनहाइट होता है। जीरो से लेके बत्तीस फारेनहाइट के बीच में कोल्ड स्टोरेज तापमान होना चाहिए। जैसे मक्खन रखा गया है तो मक्खन का टेम्परेचर कितना होना चाहिए, क्या है ये फारेनहाइट की बात कहा गया है, तो 25 डिग्री फारेनहाइट से 30 डिग्री फारेनहाइट तक होना चाहिए। और मछली है, मांस और मछली को कैसे रखा जाता है, कितने फारेनहाइट पे, तो 15 से 18 डिग्री फारेनहाइट पे रखा जाता है। आगे चलते हैं कि सामान्य या सेलार स्टोरेज क्या है, इसके बारे में देखते हैं। सामान्य या सेलार स्टोरेज क्या है, यहाँ से क्वेश्चन बनने का चांस है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट topic है, आप लोग ज़रूर देखिएगा। इसका तापमान क्या है, तो 15 डिग्री सेल्सियस से कम होता है। सेलार स्टोरेज में क्या होता है, ये 15 डिग्री सेल्सियस से सामान्य की तो बात कहा गया है तो 15 डिग्री सेल्सियस से कम होता है। जैसे कि आलू है, प्याज है, शकरकंदी है, अरबी है, आदि है।
इन सभी को संरक्षित रखने के प्रयोग के लिए किया जाता है। इसमें क्या है कि जैसे कि हम आलू है, प्याज है, शकरकंदी है, अरवी, इसे हम छः महीना साल भर के लिए इसे क्या है जमा पूंजी के रूप में रखा जाता है। तो इसमें क्या होता है कि हम एक अंडरग्राउंड जैसे अगर रूम है, अंडरग्राउंड रूम है तो उसका जो भी टेम्परेचर पंद्रह डिग्री सेल्सियस से कम होता है तो भी क्या वहाँ पर ठंडे ही रहता है, उन स्थानों पर ठंडे ही रहता है। तो इसमें क्या होती है, सड़न और फफूंदियाँ नहीं लगती हैं। तो इसकी वजह से हम इसे लंबे समय तक संरक्षित रख सकते हैं। तो अंडरग्राउंड जो रूम होता है, कमरा होता है, उसका टेम्परेचर कितना होना चाहिए, पंद्रह डिग्री सेल्सियस से कम होना कम होना चाहिए। आगे चलते हैं। गैस गैस संग्रहालय क्या है, संग, इसके विषय में हम लोग जान लेते हैं। फल एवं सब्जियां क्या है, फल एवं सब्जियां निरंतर जल एवं सी ओ टू निष्कासित करती रहती हैं। कुछ ऐसी सब्जियां होती हैं जैसे फल और सब्जियां होती हैं, निरंतर क्या होती है कि जल को जल जल जो होता है वो सी ओ टू में निष्कासित करती रहती हैं। जल एवं कार्बन सी ओ टू के बाहर निकलने से उनके भीतर सी ओ टू की मात्रा कम हो जाती है, इस कारण भोज्य पदार्थ सड़ जाते हैं। इसमें क्या होता है, जैसे कुछ फल और सब्जियां होती हैं, इसमें क्या होती है, जल की मात्रा होती है, तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है उसमें के निकलने से क्या होता है, पानी की कमी हो जाती है। जब उसमें फल और सब्जियों में पानी की कमी हो जाती है निरंतर, तो क्या होता है वो सूखने लगता है। जब सूखने लगता है तो वो सड़ सड़न पैदा हो जाता है उसमें। तो इसमें क्या है कि पदार्थ जो होते हैं सड़ जाते हैं जब उसमें पानी की कमी होती है और कार्बन डाइऑक्साइड की और पानी सूखने लगता है, कार्बन डाइऑक्साइड की कमी हो जाती है, वो निष्कासित होने लगता है। तो उसमें क्या होता है कि भोज्य पदार्थ सड़ने लगते हैं। आगे है शुष्क हिमीकरण विधि। तो शुष्क हिमीकरण विधि में क्या है, इसे डिहाइड्रो फ्रीजिंग भी कहते हैं। शुष्क हिमीकरण को अगर कहा जाए कि और दूसरी भाषा में क्या इसे कहते हैं, तो डिहाइड्रो फ्रीजिंग कहा जाता है शुष्क विधि, शुष्क हिमीकरण को। आगे चलते हैं कि इस विधि द्वारा जिन फलों एवं सब्जियों को संरक्षित करके रखा जाता है उसे सबसे ज़्यादा पहले गर्म करके उसमें उचित नमी की आधी मात्रा को सुखा दिया जाता है। कोई भी जो फल या सब्जी मुझे उसे संरक्षित रखना है लंबे समय तक के लिए, उसे क्या किया जाता है कि उसे सबसे पहले कम गर्म किया जाता है, फिर उसको उचित मात्रा में उसकी नमी को हटा दिया जाता है, सुखा उसके जो उचित नमी होती है उसको सुखा दिया जाता है। इस प्रकार की जो प्रक्रिया की जाती है, आ, क्या कहते हैं, गर्म करके जो उनके नमी को सुखाया जाता है, ऐसी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, हिमीकरण किया जाता है। क्या है, फ्रीजिंग फ्रीजिंग की जाती है। आगे चलते हैं क्वेश्चन की ओर। और, और कौन सी विधि है, पांचवी विधि है इसमें निर्जलीकरण विधि। तो निर्जलीकरण विधि के अंतर्गत बताया गया कि भोज्य पदार्थों में उपस्थित पानी, वाटर की मात्रा को कम करने की प्रक्रिया निर्जलीकरण कहलाता है। कोई भी भोज्य पदार्थ हो उसमें का अगर हम उसमें जो पानी का सत्व है या तो उसमें पानी की जो मात्रा है उसे हम क्या करते हैं, कम कर देते हैं, या सुखाकर कोई भी क्रिया प्रक्रिया विधि द्वारा उसे हम कम कर देते तो, तो क्या कहलाता है, निर्जलीकरण।
तो क्या कहलाता है? डिहाइड्रेशन कहलाता है। जैसे देखते हैं कि इसके आगे जैसे क्या बताया कि कच्ची फलियां, कच्चा आम, आंवला, अंजीर, अंगूर, सब्जियां, मछलियाँ, आलू चिप्स आदि, ये सभी को अगर संरक्षित मुझे रखना है तो क्या करते हैं, इनका हम निर्जलीकरण करते हैं। निर्जलीकरण में क्या होता है कि कुछ ऐसे सामग्रियां होती हैं जैसे उसे रखने के लिए हम उसे गर्म करके भी उसका पानी का वाष्पीकृत कर सकते हैं, या तो धूप में सुखाकर उसका वाष्पीकरण या निर्जलीकरण कर सकते हैं, उसके पानी की उपस्थिति को कम कर सकते हैं। तो ये हमारे निर्जलीकरण विधि के अंतर्गत सब आते हैं। आगे चलते हैं, topic की ओर देखते हैं। तो निर्जलीकरण की दो विधियां हैं। पहला क्या है, प्राकृतिक विधि, कृत्रिम विधि। तो इसी में बताया गया कि जैसे प्राकृतिक विधि क्या होता है, धूप के धूप के द्वारा सुखाना। कृत्रिम विधि जैसे केमिकल जो है मैं के मतलब क्या होता है, केमिकलाइज की जाती है, कुछ केमिकल के द्वारा भी सुखाया जाता है। हाँ, तो इसकी कृत्रिम विधि द्वारा भी उससे क्या करा सुखाया जाता है। इसमें क्या है, आगे topic है धूप, धूप में सुखाना। धूप में कैसे सुखाया जाता है देखते हैं। अनाज, दाल, सूखे मेवे, मसाले, मछली आदि को इस इसी विधि द्वारा सुखाकर संग्रहित करके रखा जाता है। कौन कौन से चीज़ों को धूप में सुखाया जाता है? अनाज है, दाल है, मेवे है, मसाले हैं, मछली आदि को हम धूप में सुखाकर संग्रहित रखते हैं। लेकिन धूप में क्या होता है, भोज्य पदार्थों के जो विटामिन सी होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। धूप में सुखाने की वजह से भोज्य पदार्थ में विटामिन सी की कमी हो जाती है। आगे है कि व्यापारिक स्तर पर निर्जलीकरण क्या होता है। तो व्यापारिक स्तर पे क्या है, स्प्रे द्वारा सुखाना। स्प्रे करके कुछ सामग्री को सुखाया जाता है, कुछ रोलरों द्वारा सुखाया जाता है, कुछ ड्रम द्वारा सुखाया जाता है। तो क्या है, व्यापारिक स्तर पे बड़े बड़े व्यापार के स्तर पे ये सभी हम क्या है मशीनों का यूज करते हैं। स्प्रे द्वारा सुखाएंगे, रोलरों द्वारा सुखाएंगे, ड्रम द्वारा सुखाएंगे। तो इस तरह हम क्या करेंगे, भोज्य पदार्थों का निर्जलीकरण करते हैं व्यापारिक स्तर पे। आगे है कि झाग चटाई शुष्करण विधि। झाग चटाई शुष्करण विधि क्या होता है, भोज्य पदार्थ में ग्लिसरॉल, अंडा, मोनो स्टीअरेट आदि का उपयोग करके इसके झाग उत्पन्न किया जाता है, फिर इसे सुखाया जाता है। क्या होता है, कुछ क्या रासायनिक क्रियाएं की जाती है भोज्य पदार्थ में, जैसे ग्लिसरॉल है, अंडा है, मोनोस्टीअरेट है आदि का क्या उपयोग करके भोज्य पदार्थों में क्या होता है, झाग उठाया जाता है, फिर उसे सुखाया जाता है। इस विधि का लाभ यह होता है कि कम ताप और कम समय में भोज्य पदार्थों को संरक्षित पूर्ण रूप से रखा जाता है। मेन झाग उठाने और शुष्करण विधि का यही मेन मतलब कहने का मतलब है कि कम ताप और कम समय में, कम तापमान और कम समय में हम क्या कहते हैं, भोज्य पदार्थों को संरक्षित रख सकते हैं। आगे है शक्कर एवं नमक के प्रयोग से, शक्कर एवं नमक के प्रयोग से कुछ भोज्य पदार्थों को हम संरक्षित रख सकते हैं। इसमें क्या है, रसाकर्षण। रसाकर्षण के अंतर्गत क्या बताया गया है कि जीवाणु के कोषों सांद्रता अधिक सांद्रता अधिक होने के कारण नमी अवशोषित नहीं कर पाता है। इसके विपरीत बाह्य सांद्रण बराबर आने बनाने के लिए जीवाणु के कोषों में उपस्थित तरल पदार्थ बाहर निकल आते हैं। अब क्या है कि नमक व शक्कर से दोनों से रसाकर्षण की प्रक्रिया पूर्ण की जाती है। क्या कहा गया, रसाकर्षण। जो भोज्य पदार्थ जैसे कोई चीज़ खाने वाली चीज़ है तो उसमें रस हो, तो इसमें क्या है कि जीवाणु के कोष सांद्रता अधिक होने के कारण नमी अवशोषित नहीं कर पाता है। उसमें ज़्यादा नमी होने के कारण क्या मतलब उसका नमी अवशोषित नहीं कर पाता है उसमें रस होने की वजह से। जिसके विपरीत बाह्य सांद्रता बराबर बनाने के लिए जीवाणुओं के कोषों में उपस्थित तरल पदार्थ बाहर निकल आते हैं। तो उसमें क्या किया जाता है, नमक व शक्कर दोनों से रसाकर्षण की प्रक्रिया पूर्ण की जाती है। जो भोज्य पदार्थ उसमें क्या होता है, रसाकर्षण की अगर कमी हो जाती है तो नमक और शक्कर को दोनों को मिलाकर उसकी क्या पूर्ति की जाती है, उनकी प्रक्रिया द्वारा पूर्ति की जाती है। जैसे क्या है कि जैम है, जैम जेली बनाने के लिए क्या है, फलों की ज़रूरत पड़ती है, उनको उनकी गुद्दों की ज़रूरत पड़ती है, उनके रसों की ज़रूरत पड़ती है। तो जैम है, जेली है, स्क्वेंजर है, मुरब्बा है आदि, ये सभी क्या है, ये रसाकर्षण विधि के अंतर्गत है जो तैयार किए जाते हैं भोज्य सामग्री। जैसे कि नमक की मात्रा, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे अचार है, अगर आम का अचार हम बना रहे हैं तो उसमें नमक की मात्रा रहेगी, तो कितना नमक की मात्रा जैसे पंद्रह से पच्चीस बीस परसेंट तक रहना चाहिए, उससे क्या होगा, ख़राब नहीं। कुछ ऐसी चीज़ों को संरक्षित रखने की नमक की मात्राएं हम बढ़ा देते हैं। और शक्कर है, शक्कर की मात्रा क्या है कि अगर जैसे जैम है, जेली है, इसमें मुरब्बा है, इसमें शक्कर की मात्रा क्या है, साठ परसेंट से सत्तर परसेंट होने की वजह से क्या होता है कि ख़राब नहीं होता, इसमें फफूंदियाँ नहीं लगती हैं और इसे हम संरक्षित रखा रख सकते हैं। आगे है topic कि उच्च ताप का प्रयोग करके, उच्च ताप का प्रयोग हम कैसे करेंगे। सूक्ष्म जीव उचित तापमान पाकर ही पनपते हैं। कुछ ऐसे भोज्य सामग्रियां होती हैं जो कि उच्च ताप का भी प्रयोग करने के बाद भी क्या होता है, सूक्ष्म जीव पनपने लगते हैं। उस ताप पर, उच्च ताप पर एंजाइम की सक्रियता मंद या बिल्कुल नष्ट हो जाती है। तो उसमें क्या होता है कि जब उस ताप पे उसे पकाया जा होता है या तापमान दिखाया जाता है तो उसमें क्या उस एंजाइम की सक्रियता क्या होती है, बिल्कुल नष्ट हो जाती है। जैसे इसके अंतर्गत बताया है, तीन तरह से बताया गया, कम ताप पर, अधिक ताप पर। तो पहला क्या है कि पाश्चुरीकरण पहला है बताया गया, पाश्चुरीकरण सौ डिग्री सेल्सियस से कम ताप पर, तो कैसे करेंगे। तो आगे है कि भोज्य पदार्थ में पाश्चुरीकरण की क्रिया के साथ ही जो भोज्य पदार्थ है उसका हम पाश्चुरीकरण करते हैं, उसके साथ ही रेफ्रिजरेशन, रेफ्रिजरेशन, वायु का विलोपन, जीवाणु का निष्कासन अधिक मात्रा में।
अधिक मात्रा में शक्कर की क्रिया दो तापमानों में की जाती है। अधिक मात्रा में शक्कर क्रिया को दो तापमानों में की जाती है। तो जो इसका मिलावट किया गया इसमें क्या है, इसके जो तापमान है दो तरीके तापमान बताए गए हैं, जो 100 डिग्री सेल्सियस से कम ताप पे संरक्षित किया जाएगा या पाश्चरीकरण। तो अ, ये जो ए है मेरा, इसमें कहा क्या बताया गया, जो पाश्चराइजेशन करना है दूध का तो तापमान कितना होना चाहिए दूध को, इसका तापमान कितना होना चाहिए, क्या है 62.8 डिग्री सेल्सियस। अगर फ़ारेनहाइट की बात की जाए तो 143 डिग्री फ़ारेनहाइट। फ़ारेनहाइट में कितना होना चाहिए, एक सौ तिरालीस फ़ारेनहाइट। और डिग्री सेल्सियस की बात करें तो बासठ पॉइंट एट डिग्री सेल्सियस की बात कही जा रही है इसमें। तो तापमान कितना होना चाहिए, तो दूध को 30 डिग्री सेल्सियस पे, तापमान आपका क्या है बासठ पॉइंट एट डिग्री सेल्सियस पे दूध को हम रखेंगे, 30 मिनट तक रखा जाता है, तत्पश्चात बिल्कुल तुरंत ठंडा कर दिया जाता है। पाश्चराइजेशन का क्या मतलब होता है कि अगर हम दूध को बासठ डिग्री, बासठ दशमलव एट डिग्री सेल्सियस पे दूध को हम 30 मिनट तक गर्म करके और तुरंत हम उसे ठंडा करते हैं तो पाश्चराइजेशन क्रिया के अंतर्गत, पाश्चराइजेशन विधि के अंतर्गत आता है। आगे है जो पॉइंट है कि सेवेंटी टू पॉइंट क्या है, नहीं सेवेंटी टू डिग्री सेल्सियस पर, डिग्री सेल्सियस पर क्या किया जाता है, डिग्री सेल्सियस पे इसका क्या है तापमान पर 72 डिग्री सेल्सियस तापमान पर, अगर फ़ारेनहाइट पूछे तो एक सौ बासठ डिग्री फ़ारेनहाइट। इसमें क्या कहा गया है कि इसे उच्च ताप कम समय विधि कहते हैं। 72 जो बहत्तर आपका है, बहत्तर डिग्री सेल्सियस बात कहा गया है तापमान पर, और फ़ारेनहाइट के बाद कहा गया एक सौ बासठ फ़ारेनहाइट। ये कौन सी विधि, उच्च ताप कम समय विधि, high temperature short time method. इसका फुल, इसका मेन क्या कहना है कि उच्च ताप रहेगा और समय कम लगे, ऐसी विधि का प्रयोग करना है। इस ताप मतलब इस टेम्परेचर का प्रयोग करना है कि उच्च ताप और कम समय लगे। तो high temperature short time method है, तो इसका क्या है shortcut H T S T, H T S T. इसका फुल फॉर्म होता है high temperature short time, short time तक ही होगा। फिर आगे है कि दूध को सेवन क्या है बहत्तर डिग्री सेल्सियस पर पंद्रह सेकेंड के लिए गर्म किया जाता है। दूध को बहत्तर डिग्री सेल्सियस पर पंद्रह सेकेंड के लिए गर्म किया जाता है, तत्पश्चात तुरंत दस डिग्री सेल्सियस से कम ताप पर ठंडा कर लिया जाता है।
क्या कहा गया है कि हम इसी प्रक्रिया के अंतर्गत बताया गया है कि बहत्तर डिग्री सेल्सियस से फ़ारेनहाइट क्या है, एक सौ बासठ डिग्री फ़ारेनहाइट तापमान की बात कही गई है कि दूध को हम क्या करेंगे, एक सौ बहत्तर क्या है, बहत्तर डिग्री सेल्सियस पर पंद्रह सेकंड के लिए दूध को गर्म करेंगे, फिर उसके बाद दस डिग्री सेल्सियस से भी कम तापमान पर उसे ठंडा कर देंगे। ये कौन सी विधि कहलाएगी? उच्च ताप और कम समय की विधि के अंतर्गत आएंगे। आगे है कार्बोनेट। कार्बोनेट ठंडे पेय पदार्थ को पाश्चराइजिक पाश्चुरीकरण करने के लिए उसे क्या है कि कार्बोनेट ठंडे पद, पेय पदार्थ को पाश्चुराइज पाश्चुरीकरण करने के लिए उसे छाछठ डिग्री सेल्सियस पर तीस मिनट तक रखते हैं। कार्बोनेट जो पेय पदार्थ होते हैं उनका पाश्चराइजेशन करने के लिए हम क्या करेंगे, छाछठ डिग्री सेल्सियस पे तीस मिनट तक क्या है रखेंगे। और ये दूसरा पॉइंट है, इसी के अंतर्गत ये दूसरा पॉइंट है। इसके पहले हम ये पहला पॉइंट बताए थे, पाश्चुरीकरण जो है सौ डिग्री सेल्सियस से कम ताप पर, और इसी के आगे है दूसरा पॉइंट सौ डिग्री सेल्सियस ताप पर, सौ डिग्री सेल्सियस ताप पर तापमान। सौ डिग्री सेल्सियस ताप पर पानी का क्वथनांक होता है। क्या होता है? पानी का क्वथनांक अगर पूछा जाए बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, कितने डिग्री सेल्सियस पे, तो क्या बताया जाएगा, सौ डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, पानी का क्वथनांक होता है। आगे चलते हैं, फलों एवं सब्जियों को क्या है, फलों एवं सब्जियों को सौ डिग्री सेल्सियस पे एक से तीस मिनट तक उबाला जाता है। फल एवं सब्जियों को सौ डिग्री सेल्सियस पर एक से तीन, एक से तीन मिनट तक उबाला जाता है, तत्पश्चात तुरंत ठंडा कर दिया जाता है। तो इस विधि को क्या कहा जाएगा, ब्लांचिंग। क्या कहा जाएगा, इसे ब्लांचिंग कहते हैं। फलों या सब्जियों को सौ डिग्री सेल्सियस पे एक से तीस मिनट तक उबाल देना, तत्पश्चात तुरंत उसे ठंडा कर देना ब्लांचिंग की प्रक्रिया कहलाती है। आगे चलते हैं, ये जो तीसरा पॉइंट है कि सौ डिग्री सेल्सियस से अधिक ताप पर, तो सौ डिग्री सेल्सियस से अधिक ताप पर क्या है, तो सौ डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान पर सभी सूक्ष्म जीवों तथा जीवाणुओं का नाश हो जाता है। सौ डिग्री सेल्सियस क्या हो, सब अधिक तापमान होता है, इसमें क्या सूक्ष्म जीवों और विषाणुओं का नाश हो जाता है। प्रेशर कुकर में भोजन पकाने पर तापमान में वृद्धि सौ डिग्री सेल्सियस के ऊपर ही रहता है। जब हम प्रेशर कुकर में भोजन को पकाते हैं तो उसका तापमान कितना होता है, सौ डिग्री सेल्सियस के ऊपर ही रहता है। नमी का निष्कासन, नमी निष्कासन विधि क्या है, नमी का निष्कासन विधि किस तरह हम करेंगे, तो क्या है, ये सातवां पॉइंट है। धूप में सुखाना, क्या है, धूप में सुखाना। तो धूप में सुखाना और कृत्रिम विधि से सुखाकर नमी को हटाना। नमी निष्कासन विधि में क्या करते हैं, धूप द्वारा सुखाएंगे, कृत्रिम विधि से सुखाकर उसको नमी को हटाएंगे। और तीसरा क्या है, शक्कर व नमक का प्रयोग करके हम उसे संरक्षित भोज्य पदार्थों को रख सकते हैं।
आगे है कि विसंक्रमण विधि, आठवां विधि कौन सा है? विसंक्रमण विधि। इसके अंतर्गत बताया है कि डिब्बों, बोतलों, जारों को खौलते पानी में 25 से 35 मिनट तक उबाला जाता है। जैसे जैम जेली मुझे रखना है, उसे स्टोर करना है, तो उसके लिए क्या करेंगे, उनके जो बर्तन होते हैं या रखने का जो बर्तन होता है जिसे हम संरक्षित रखेंगे, तो उन्हें भी ज़रूरी है कि उनके बैक्टीरिया को हटा देना, फफूंदी ना लगे, ख़राब ना हो। तो जिस डिब्बे या बोतल या शीशी या जारों में रखेंगे तो उसे क्या करेंगे कि हम उसे 25 से 35 मिनट तक पानी में उसे उबाल देंगे, जिससे डिब्बे में उपस्थित जीवाणु मर जाते हैं। खाद्य पदार्थ खाद्य पदार्थ जैम, जेली, चटनी, सास, प्यूरी, स्क्वैश, क्या स्क्वैश और केचप आदि सभी को क्या है रखा जाता है। और इन सभी को संरक्षित रखने के लिए क्या होता है, 25 से 30 मिनट तक जो इनके क्या होते हैं, कांच होते हैं या तो जार होते हैं, इनको क्या करते हैं, पंद्रह से बीस, पच्चीस से तीस मिनट तक पानी में उबाला जाता है, फिर उसे क्या धूप में दिखाया जाता है, फिर उसमें क्या होती है, ये सभी भोज्य पदार्थों को रख सकती हैं लंबे समय तक संरक्षित। 116 डिग्री, 116 से लेके 120 डिग्री सेल्सियस तापमान पर, 116 डिग्री से लेकर 120 डिग्री सेल्सियस तापमान पे हम क्या क्या रख सकते हैं, हरी सेम की कली, फली, मांस, मटर आदि इन सभी को एक घंटे तक प्रेशर कुकर द्वारा गर्म किया जाता है। इसके बाद भोज्य पदार्थों को संरक्षित रखा जाता है। अगर हम हरी सेम और फली क्या है, मांस, मटर इन सभी को हम अगर सोच रहे हैं कि कुछ लंबे समय तक संरक्षित रखें तो इनका तापमान कितना होना चाहिए, 116 से 120 डिग्री सेल्सियस तक तापमान होना चाहिए। प्रेशर कुकर के अंतर्गत उसे हम गर्म करके फिर उसके बाद भोज्य पदार्थ को संरक्षित रख सकते हैं। और इसके बाद क्या होगा कि जो इसमें पानी होंगे, जो पानी का अंश होगा, यह वाष्पीकृत हो जाता है और क्या है, ये लंबे समय तक चल जाएंगे। आगे पॉइंट है नौवां, डिब्बा बंदी तथा बोतल बंदी। डिब्बा बंदी तथा बोतल बंदी क्या है, सूक्ष्म जीवों की वृद्धि एवं विकास की गति को रोकना। सूक्ष्म जीवों की वृद्धि एवं विकास की गति को कैसे रोका जाता है, तो इसका क्या तापमान होगा, 100 डिग्री सेल्सियस से लेकर 126 डिग्री सेल्सियस उच्च ताप पर गर्म करने से सभी सूक्ष्म जीव नाश हो जाते हैं। क्या होता है कि इस डिब्बा बंदी तथा बोतल बंदी का क्या करने करते समय सूक्ष्म जीवों की वृद्धि ना हो, उसका विकास ना हो, उसको रोकने के लिए 100 डिग्री सेल्सियस से 126 डिग्री उच्च ताप पर गर्म करके सभी सूक्ष्म जीवों का नाश कर दिया जाता है। सब्जियों को परिरक्षित रखने से पूर्व इन्हें नमक व घोल पाँच परसेंट साल्ट में डाला जाता है। क्या किया जाता है, पाँच परसेंट नमक होता है जिस घोल, नमक का घोल बनाया जाता है और सब्जियों को क्या किया जाता है, उनमें बैक्टीरिया ना लगे, सूक्ष्म जी क्या कहते हैं, सूक्ष्म जीवों का उसमें विकास ना हो तो पानी के घोल में क्या क्या उसे मिला दिया जाता है। आगे है कि दसवां विकिरीकरण विधि, विकिरण विधि, विकिरण विधि, दसवां क्या है, विकिरण विधि। इस विधि में गामा किरणें या तीव्र गति इलेक्ट्रॉन्स का प्रयोग किया जाता है। जो गामा किरणें आती हैं इस विधि में उस गामा किरणों विधि का प्रयोग किया जाता है, गति इलेक्ट्रॉन्स का प्रयोग किया जाता है। विकिरण विधि में जैसे कि विकिरण विधि के द्वारा क्या रख सकते हैं, आलू है, प्याज है, गाजर है आदि क्या है, ये विकिरण विधि के अंतर्गत आते हैं। आगे चलते हैं, इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बनाए हुए हैं, क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। तो क्या है पहला question, H T S T, H T H T S T का पूरा नाम क्या है? तो हाई टेम्परेचर शॉर्ट टाइम। आगे क्वेश्चन है कि पाश्चराइजेशन का तापमान क्या है? अगर डिग्री सेल्सियस में बात करेगा, क्वेश्चन पूछा जाएगा तो बासठ दशमलव एट डिग्री सेल्सियस, अगर फ़ारेनहाइट की बात की जाएगी तो एक सौ तिरालीस डिग्री फ़ारेनहाइट है इसमें। आगे पॉइंट है कि तीसरा क्वेश्चन है कि जैम जेली मुरब्बा बनाने के लिए शक्कर की मात्रा कितनी होनी चाहिए? तो जैम जेली मुरब्बा बनाने के लिए अधिकांश इसमें शक्कर की मात्रा होती तो पैंसठ से सत्तर परसेंट होनी चाहिए। आगे क्वेश्चन है कि पानी का क्वथनांक होता है तो पानी का क्वथनांक कितना होता है? तो सौ डिग्री सेल्सियस पे पानी का क्वथनांक होता है। आगे है कि ब्लांचिंग की प्रक्रिया क्या है? ब्लांचिंग की प्रक्रिया क्या है? तो फल या सब्जियों को सौ डिग्री सेल्सियस ताप पर एक से तीस मिनट तक उबाल दिया जाता है, तुरंत बाद उसे ठंडा कर दिया जाता है, यही प्रक्रिया ब्लांचिंग कहलाती है। आगे क्वेश्चन है कि गहरी हिमीभूत विधि में कितनी विधियों का चर्चा किया गया है? इसमें दो विधियों का प्रयोग किया गया है। आगे क्वेश्चन है कि दूध, दही, फल, अंडा आदि से भी कि आदि सभी का तापमान कितना होना चाहिए? तीन सभी का तापमान चार डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस के बीच होना चाहिए। आज आज के लिए ही इतना ही। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसमें सभी भोज्य पदार्थ के क्या है टेम्परेचर को बताया गया है, तो जो भी आप लोग को कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.